हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका YouTube mom channel में। मैं हूं प्रेरणा और pregnancy में एक खास चीज़ है जो बहुत आसान सी चीज़ है लेकिन आपको बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाने वाली है अगर आप उसे सही तरीके से लें। और वो तरीका क्या है, वो चीज़ क्या है, उससे कौन कौन से बेनिफिट्स होने वाले हैं और किन परेशानियों में pregnancy के दौरान आप उसे ज़रूर खाएं, ये सारी बातें हम आज के वीडियो में जानने वाले हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए, क्योंकि pregnancy में तीसरे महीने के बाद से चौथे महीने से कॉन्स्टिपेशन, गैस बनना, ये प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है और इसकी वजह से आप समय से खाना नहीं खा पाती। ठीक तरीके से जो भी चीज़ें टाइम से आपको खानी है वो आप बिल्कुल नहीं ले पाती क्योंकि आपको पेट काफ़ी फूला हुआ लगता है और ऐसे कंडीशन में आपके पोषण का स्तर प्रभावित हो सकता है और बच्चे के विकास में भी कमी आ सकती है। तो इसके लिए हमको अपने पाचन तंत्र को, अपने डाइजेशन को बहुत सही रखना ज़रूरी है। उसके लिए हमें डेली 2 बार एक खास चीज़ खानी है और वो खास चीज़ और कुछ नहीं है, हरी सब्जियां हैं। हरी सब्जियों में आप पत्तेदार सब्जियां भी ले सकती हैं और दूसरी हरी सब्जियां जैसे कि लौकी, कद्दू, भिंडी आदि होती हैं। तो जितनी भी हरी सब्जियां हैं आपको उनको डेली 2 बार लेना है। आप सभी को मैंने बताया है कि pregnancy में खाना कितना खाना चाहिए। अगर ये वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ आई बटन में क्लिक करके जरूर देख लें। तो जब आप 6 टाइम मील प्लान करती हैं तो उसमें 2 बार आपको हरी सब्जी को लेना जरूरी है और वो समय है लंच का और डिनर का। किस किस तरीके से कर सकते हैं ये बातें हम आगे जानेंगे, लेकिन एक बार हम फायदों पे नजर डालते हैं कि इनसे आपको क्या क्या फायदे हो सकते हैं। तो सबसे पहली बात कि हरी सब्जियों में कैलोरी बहुत कम होती है, पोषण बहुत ज्यादा होता है, फॉलेट की मात्रा अच्छी होती है। तो लो कैलोरी होने से आपका वजन सही तरीके से बढ़ेगा या आपके वजन को बढ़ाने में बहुत ज्यादा बूस्ट नहीं देगी, आपका वजन मेंटेन रखेंगी। दूसरी चीज, इनके अंदर फॉलेट होता है जो कि बच्चे में आने वाले किसी भी तरीके के डिफेक्ट्स को दूर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फॉलिक एसिड का आप सप्लीमेंट जरूर ले रही होंगी, वो भी अच्छा है, लेकिन खाने से पूर्ति करना और भी बेहतर माना जाता है। तो फॉलेट की बहुत अच्छी पूर्ति करता है। इसके अलावा कैल्शियम, आयरन और बहुत सारे मिनरल्स हरी सब्जियों में पाए जाते हैं जो कि डेली के बेसिस पे आपको अपने फूड से मिल सकेंगे। हरी सब्जियों में फाइबर बहुत अच्छा होता है, तो जब आपके शरीर में फाइबर होगा तो आपका जो पाचन है बहुत ही स्मूथ तरीके से होगा, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप 2 बार लेती हैं तो डेफिनेटली 80% टाइम्स आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा। कभी कभार तभी होगा जब आप उसे स्किप करें। इसलिए नियमित ये रूल आप बना लें कि नियमित 2 बार हमको सब्जियां लेनी है लंच में और डिनर में, आपको गैस और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं सताएगी।
एक काम आप इसमें और ऐड कर सकते हैं कि लंच के समय जब आप लंच ले रहे हैं उसमें आप थोड़ा सा रॉ सैलेड जो कि बहुत अच्छे से धुला हुआ हो, हाइजीन मेंटेन करके उसको बनाया गया हो, काटा गया हो, तो आप थोड़ा सैलेड भी ऐड कर लें, आपको इसके भी बहुत लाभ मिलेंगे। जिन महिलाओं ने कॉम्प्लिकेशन होते हुए भी कंसीव किया है उनको अपनी pregnancy को मेंटेन रखने के लिए, अच्छे से एंजॉय करने के लिए एक गुड हेल्थ बहुत ज़रूरी है। तो पीसीओडी वाली महिलाएं, ओबेस महिलाएं, डायबिटिक महिलाएं जो कि प्रेग्नेंट हैं, उनको ये काम ज़रूर करना चाहिए ताकि उनकी pregnancy बहुत अच्छे से जाए, 9 महीने का सफ़र उनका बहुत ही अच्छे से जाए, उनको बीपी की, कोलेस्ट्रॉल की, हाई शुगर की प्रॉब्लम और रेस्ट्रिक्शंस नहीं झेलने पड़े। तो फ्रेंड्स, बिना दवा के, बिना इलाज के, बिना कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट किए अपने खान पान के तरीके को सही करके आप अपनी pregnancy को एंजॉय कर सकती हैं और कॉन्स्टिपेशन और पेट रिलेटेड सभी प्रॉब्लम से pregnancy के दौरान आप निजात पा सकती हैं आज के ट्रिक से। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.